आज की कड़ी में हम चर्चा करेंगे समाज और धर्म सुधारक गोविंद गुरु के योगदान के बारे में। उनका जन्म बीस दिसंबर अठारह सौ अट्ठावन को बांसवाड़ा, राजस्थान में हुआ था। उन्हें गोविंद गिरी के रूप में भी जाना जाता है। उन्होंने ब्रिटिश भारत में भील समुदाय को विशिष्ट पहचान दिलाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई।
गोविंद गुरु ने अठारह सौ निन्यानवे और उन्नीस सौ के भीषण अकाल के दौरान भील समुदाय के कल्याण के लिए काम करना शुरू किया और रियासतों द्वारा उन पर किए जा रहे अत्याचारों को उजागर किया। उन्होंने सामाजिक व्यवस्था का अध्ययन किया और शीघ्र इस बात को समझा कि शराब समाज में प्रचलित समस्याओं के मूल कारणों में से एक है। उन्होंने इस बुराई से लड़ने का फैसला किया और इसके लिए उन्नीस सौ आठ में भगत संप्रदाय की शुरुआत की।
गुरु के शिष्य शराब और मांस से परहेज रखते थे। उन्होंने स्वच्छ पद्धतियों को अपनाने और बंधुआ मजदूरी का विरोध करने सहित कड़े नियमों का पालन किया। गोविंद गिरी ने सुनत, बांसवाड़ा, डूंगरपुर की रियासतों और ब्रिटिश जिले पंचमहल में जनजातीय समुदायों से बड़ी संख्या में अपने शिष्य बनाए।
उनके सुधार कई रियासतों को रास नहीं आए, क्योंकि शराब की दुकानों से राजस्व कम हो गया और मजदूर मिलना दुर्लभ हो गए। गोविंद गुरु को गिरफ्तार कर लिया गया। उन पर और दबाव बनाने के लिए उनकी पत्नी और बच्चे को भी गिरफ्तार कर लिया गया। अप्रैल उन्नीस सौ तेरह में उन्हें बिना किसी मुकदमे के रिहा कर दिया गया और डूंगरपुर राज्य छोड़ने का आदेश दिया गया।
नवंबर उन्नीस सौ तेरह में तत्कालीन ईडर राज्य के शासक द्वारा गोविंद गुरु को पकड़ने के प्रयास के बाद गुरु और उनके अनुयायियों ने मानगढ़ में एक सुरक्षा ठिकाना कायम किया। सत्रह नवंबर उन्नीस सौ तेरह को रियासतों की सेना ने उन पर हमला किया, जिसमें कई भील मारे गए और गोविंद गिरी और उनके लेफ्टिनेंट धीरजी पुंजा को पकड़ लिया गया। गोविंद गिरी को शुरू में मौत की सजा सुनाई गई थी, लेकिन बाद में उन्हें आजीवन कारावास की सजा दी गई।
हालांकि उन्हें उन्नीस सौ उन्नीस में हैदराबाद की जेल से इस शर्त पर रिहा कर दिया गया था कि वे राजनीतिक गतिविधियों में भाग नहीं लेंगे। कई रियासतों में उनके प्रवेश पर रोक भी लगा दी गई थी।
गुरु की मृत्यु तीस अक्टूबर उन्नीस सौ इकतीस को गुजरात के वर्तमान पंचमहल जिले के लिंबडी के पास काम्बोई में हुई थी। हम भारत के इस महान देशभक्त को नमन करते हैं।
हम स्वतंत्रता सेनानी वक्कम मजीद को भी याद करते हैं, जिनका जन्म बीस दिसंबर उन्नीस सौ नौ को त्रावणकोर में हुआ था।
बचपन से ही मजीद अपने चाचा वक्कम मौलवी और साथ ही नारायण गुरु के समाज सुधार आंदोलन से आकर्षित थे।
ആരായുവിലന്ധത്വമൊഴിച്ചാതിമഹസിൻ നേരാം വഴി കാട്ടും ഗുരുവല്ലോ പരദൈവം.
जब केरल में भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का उदय हुआ तो मजीद उसके सूत्रधारों में सबसे आगे थे। वे त्रावणकोर में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रारंभिक निर्माताओं में से एक थे।
मजीद ने उन्नीस सौ बयालीस में भारत छोड़ो आंदोलन में भाग लिया और कई महीनों तक जेल में रहे। जब स्वतंत्र त्रावणकोर का प्रस्ताव रखा गया तो मजीद इसके कट्टर विरोधी थे और उन्होंने इस कदम के खिलाफ आंदोलन में भाग लिया। वे देश के विभाजन और पाकिस्तान आंदोलन के भी कट्टर विरोधी थे।
मजीद का कहना था कि केवल एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्रवादी भारत ही जनता के दिल और आत्मा को एक साथ रख सकता है। जब I N A के नायक वक्कम कादिर को अंग्रेजों ने मौत की सजा सुनाई तो मजीद मद्रास सेंट्रल जेल में उनसे मिलने गए। मजीद ने ही फांसी से पहले कादिर का आखिरी पत्र उनके पिता को लाकर दिया था।
आजादी के बाद मजीद अंतिंगल निर्वाचन क्षेत्र से त्रावणकोर कोच्चि राज्य विधानसभा के लिए निर्विरोध चुने गए। वे वर्ष दो हज़ार में अपनी मृत्यु तक मातृभूमि के लिए समर्पित रहे। हम इस महान राष्ट्रवादी को नमन करते हैं।
बीस दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को करीवेलूर विद्रोह हुआ, जिसे किसानों द्वारा भूमि, भोजन और स्वतंत्रता के लिए मालाबार क्षेत्र में पहले बड़े आंदोलन के रूप में देखा जाता है। ये विद्रोह उन जमींदारों से लड़ने के लिए था जो भीषण भूखमरी के समय गांव से धान की तस्करी करना चाहते थे।
जब किसानों ने जमींदारों का विरोध किया तो उन पर अंधाधुंध गोलियां चलाई गईं और दो किसान मारे गए, जबकि कई अन्य घायल हो गए। ये करिवेलूर संघर्ष का परिणाम था कि किसानों को गांव में जमीन मिली, जो पहले केवल कुछ जमींदारों के पास ही थी। हम उन शहीदों को सलाम करते हैं।